नमस्कार औरणे दस्वर्वर्विंद नमस्ति किष्ळन कारिका मां याइरले स्वागत छा। संदाई जैन यायारू समझ्या कृषी का कुड़ायरू, कृषी प्रभीति का कुड़ायरू, खेती पाती का कुड़ायरू, अब किये गरनी बिलाव राखे को छो बने जानकारी यायरू सैट यायरू समझ्या उपश्तित वह गोछो आधमा यह आयर समझ्छ के रवव खेती रद्यसेमा बकुला सेथ के रवव खेती विशेमा यह आयर समझ्छ के कुला यह राख रही छो या है ठहाँे ठरोब भख्ला खोषी तरकारी बाली कोशिया तरकारी बाली आवा ले मुझे रहां स्वास्तको में किनिया 15 ग्राम MAR Remote प्रोटीन को आवे शिक्ता पर छा त्यों 50 ग्राम प्रोटीन चे आमले कुछी तरकारी यहरू बाली वाड़ा लिन छो रा केरव बकुल्ला इए बाली यहरू अंतरगत पर छा यहरू समझ्या महले यो साउन बदाव मां केरव बकुल्ला को खेती यहरू कसरी गरनी यो कसरी एसले बड़ी उत्पादन दिन लिन शकींच रा कुने इपनी मेन बाली को रूपमा खुश्वा बाली को रूपमा इस वाड़ा आमदानी लिन शकींच वन्निकुल्या यहरू यहरू समझ्या राख राइच्छू अधिकामस आमरो पाखो जमिनेर मां अईली मकई पची आम तोरी छरेको ब्यूएरू फर्किने अवस्ता छाई ना वने कतिपाय किसाने ले बर्स्वा मा एक चुटी वाईसाक मा मकई छरी छेके पची तियो जग्गायरू तेतिके बांजो राखे रा बर्सवोरी ने उपबग गरे को देखी जाई ना यो गर्दा खेरी चाई उत प मके बारी वित्र केराउ र बकुला को खेती गरर मकय को बंदा चाउगूना बड़ी आमने खोशी तरकारी वाड़ा कमो न सक्चमव वननीकुड या इर समच्फे राख देच्छू या इर समच्फे मले बंदा खोजे को कुडाय र की होता बंदा खेरी मकै बाली वित्र ग आमरो खेत बारी मां एक चोटी कोशे बाली लगाऊनू अत्य आवसेक्ता हुँँच त्यो बाली चक्रला पनी यहले मिलाऊनी काम गर छा। यहां एरला महले कीकुरा राखना खोजेको उत्तव नाखरी आमरा मकई बारी यहरू बदोव पची का मकई बारी यहरू अधिकामस चेत्रा यहरूमा खाली उने अवस्ता यहरू खाली ने उने गरेगाशन। योब मद्डे पाडी शेत्रमा बदोव पच्छी पच्छी आमले जब मकई एरू छिप्पे पात एरू लास्तिनी और माची मकई एरू भाची ने सक्के गाच्छन बने मकई को डोड आमले केरोव को बोटलाई ठाकरोगो रूपमा राखतीनी रा कम लागत मा आमले यहलाई थुप्रे आमजाने एरू लिने सक्छाँ यारलमले कीना यो अभुगत करऊंदा इसुत बन्दाखरी आमरो बदोव पच्छी जनसक्तिको अवाबले रा और उत पाधन रास्त का कारण ले आमरो तोरी बाली एरू चाएं उत पाधन एरू उना छोडे को जा रा यो तोरी मात्रामा आमले केरव अथवा बक्कुल लाको उत पाधन लेने सक्छों यो मैले यारलाई सामाने जानकारी गरिए अब कसरी गर्णता यो प्रवीदी हेरू अब यो बंदा खेरी पने सब बंदा पहला चाएं आमी कुन छेत्रा माँ छाओं आमी बशीको चाएं छेत्रको तापक्रम येरू कस्तो छा और अनी बनो न हमरा लगायका बाली येरू फित्री बाली लगाऊ नलाई उपविक्त समाय बायको छागी छाई ना पने कुरायर मा चाई बहुत ख्याल गर्णू पर छा येदी आमले हार नलाई कने मके का पाते रू लाची दियूं मके का टु कि मकायली चाई पुविक्त हाने बिलावाय रू पर QC I면 U जनले पाते रू लाची चिए सगे पुषि वीत्र प्रकास सिर्ने लगाई पर चाई रू अनersonкими छो KumH जा कस्तु चंत केराव का जा तेरू योड़ा शिकिम मन्य जाद छ यहला थाक्रों को आवसेक्ता पर छ यो थाक्रों पाय वन देखिन चाएं करीब करेब 3-4-4 फिट समय यो जाना सक्छा यहला चाएं थाक्रों को व्यवस्ता को लाई चाएं आमले टेम मकई को ढोड तुप दिकसित भयका विकासे यह फोन हाइवीड देखिनले रा उन्नत अरू अन्य जातेरू पनी केराव को आयेको छ जस्तों अले किसानले 10 गेडे केराव को रूपमा अले आयेको अरको योड़ा केराव लाई पनी बहुत प्रयाव प्रयाव गरेको पायें चाएं यो केराव ख को पातेरू लाच्यो वित्रवाय का कांसेरू सपपई हटावने यो कांसेरू अटाई सेके पाची फूरा बाड़ी नखनी कना मगय को नजिक परनी गरी आमले चाएं मल अरू दिन देर रोपन पनी सक्चों अथवा मल अरू पछी बिरुवालाई आमले साइड्रेस करना सक अब क्ये मल खाद देनी ता यहलाई कमपोस्ट मल हैरू आमले बोकेर लार देने सकते नों खर्ची रोऊंचा तेसकार ने आमले राशानिक मल पर्ति रोपनी 10 देखी 15 केजी डिय पी औनी पोटांस 5 देखी 7 केजी पोटांस मल औनी तेसे मां सुस्मा खाद देता तो 1 केज देखी मिशार मल नीरा प्रति बोट 15-20 ग्राम पर्ने गरी आमले सानो ढड़को छाओ मा और सानो खाडल खाडनी तियो खाडल मा चाहिं त्यो मल हैरू राखिनी मल माटो एर ला फेरी मल दिनी औरी परिवार माटो एरू खाणे रा मल माटो एरू जसरी आमले अचार हैरू सांचाँ तेसे गरी चाहिं माटो ला चाहिं सबई तीर मौल एरू पर्ने गरी मल दिनी औरी जुन्तिन आमले मौल एरू चलायो टेजी ने रोपे हो बने अली उमार सकती मा रास आऊनो सक्चा तेसकारणले कम तेमा पनी 7 देखी 10 दिन बची औने पत्ते खाडले ला तिति पनी पढता कार्ठासी फाकिस्थ। छिमिक राष्ट भारत भाड़ा आउने गंगा वायो और तेसे गरी दाल को लाई प्रवयक गरने सानो बकुल लागो जातेरू पनी पाईंचा तर बकुल लागो जातेर मां चाहिं इस्ता ने जातेर लागो बड़ी मन पर आयको देखिंचा किने तब नहेरी कोशा अलिकेती अमने एसे गरी दोपना सक्चाऊ रह यो बकुल ला चाहिं किह गरने तब नहें जब बकुल लाई रह एक वित्ता बंदा लाबो जाउन्चा अनके सबसी आमने टुपो कोटिंग गर दियू बने रामरो जा तुपो कार दिने किना टुपो कार दिनतब नहेरी तुपो चू अली पातलो रोपने, आबा छिर्नी गरी रोपने, कम तीमा पनी 47-47 सेंटीमेटर को फरक पाय रोपने, अनि तेस्पची चाहिए टुपा आयरू कार्दीनी गर्यों बने, आमले बकुल्ला को उत्पादन पनी राम रोली ने सक्चों, रह मैंले यायर लाई केरो र बकुल्ला खेती बिशाय को कुरायरू गरी राखे को छो, अब जस्ते केराव आर्केल को लाई पनी ठाकरो को आवस्ता परेना, रह सिक्किम जात को केराव को लाई चाहिए, ते मकई को ढोड़ेरू ठाकरो ओनी भयो, रह यस बाड़ा आमले कुशुआ बाली को रूप मा चाहिए आम अमरा बाली एर मा पाने लाग दैनन, और आमरा बाली एर मा अहले मकई बाली जाई पथी माटो मा चीशान तीन मैना समा रहन छ, तेस्तो अबस्ता मा चें आमले केराव रबकुल्ला, आमले घुशुआ बाली को रूप मा मकई को बंदा 10 कुना बड़ी आमदानी लिन सकने क कुना या मिले राखे, अब तेसेगरी, आमले खुल्ला बारी में केराव रहन लगाँ दा, जस्तो प्लास्टिक घरवितर, आवले प्रवेवड़न सकत् breathe, अमले गोल्मिणा लगए राखे छां, प्लास्टिक घरवितर को गोल्मिणा खेती में पनी आमले फ़ीं नेड़ा रूपन लई बनायेका प्लास्टिक अर्भित्रपनी आमले केरव को तैने भित्रिबाली को रूप माँ केरव पदो असवाच्वा केरव रोपन सक्चाूं। केरव को कोशायरु वारा आम दानिली न सक्चाूंचा। तिसको अलावा केरव को बोटेरू हर्योग आंस रा मल खाद मा प्रोयग उन्चा रा तिसको त्यु बंदा पनी आमरो प्लास्टिक घरवित्र पनी बर्श को एक चुटी कोशी बाली हरू लगोंदा खरी मातो को बाउतिक अवस्ता हरू आमले सुधार गर्ना सक्चों रा बा बाली को रूप मा केरव रोपन सकिंच पानी खुला मा रोपनी चाहिं कसरे रोपनी तवा एदि आमरो पाखो जमिन छा पनो पानी जमदईना पिता मा एवी रोडा कुलीशों काडिश सेगे पाछि पानी ले नोक्षान करना सक्दे ना वन देखि आमले हार मिला आर आमले द्यांगेरू नपारिकना बारी मां चाहिं किरव अथवा बकुलायरू रूपने सक्चों येदी वहिना आमी खेत मां चाहिं देखिन चाहिं कम्ती मां पने 15-20 cm उठेको एक मिटर चौणाईको द्यांग बनावने रम मल खाद प्रति रोपनी चाहिं हजार देखी 15-20 cm रामर संग पाके को कम्पोस्ट मल डियापी 15-20 cm चाहिं 7-20 cm अनकेशे गरी सुस्म खाद दे ततो बिरुवा को और को खाद दे ततो चाहिं परति रोपनी 1-20 cm ये मलेर सपई मोलेर आम ले चाहिं अथवा जाजा बिरुवा रोपनी क्यां तियां पुरे जमिन मां एकई चोडी सर्चम रा जमिन लाई जोच्छों तेस्पची विवेर लाई उपचार गरर रोपनी रामरोंच आमरो घर का लोकल विवेर उचन बने एक रात मन्तातो पानी मां विवलाई विजावने अन्टेस्पची कारवेंडाजिम प्रति केजी 2 ग्रा तितिन ग्राम तितिन एवडा गेडा रोपे उवने रामरोंच पने को मतलब रोग वाड़ा पनी आमले विवको उपचार गरेरा रोपछों तेस्पची गोड मेल इबाली एरुमा वर्खात को समय वगोनाले प्रशस्तक आसपात एरु आउँछन गोड मेल एरु गरनु प पनी मां सुरशी अथवाचाई 2000 बोट पकुल लागो बोट एरु लगाका छाऊं मोर्य और हमेरु यहरु दादेनों आमरु नक्सान एरु तेले पनी बाई राखेको उन्च जो समय में आमले ग्याप फिलिंग गरने शक्यों और आमले उत्पादन एरु बड़ी लिन फेरी आमले नाइट्रोजन प्रप्रेस गरन सक्चाऊं और बाली को ब्रिदी पिकास को लागी आमले शुश्म खादे तत्तों एरु बोट एरुवाड इस्प्रे गरन सक्चाऊं रा बाली एरुको राम्र उत्पादन लिन सक्चाऊं यो अब बिस्तारे चाई तापक्रम अब अस्तामा चाई रोग किरायर को प्रकोवेरु कम हो दे जान छा रा विशेस्ताय मेले यहां एर लाई बकुल्ला केरव खेती संबंधी सामन्य जानकारे करें द्रिश्चिक्त कुरायरु ले रा एसका रोगेरू एसमा आई परने समस्चिया आयर को विशायमा और को कार कारिकमा फेर यहां एर समस्चिया प्रस्त तुने बाचागर दाई आज अको कारिकम बाड़ यहां एर समस्चिया विदावंचू हस नमस्कार